नमस्कार। राजस्थान में लोकसभा चुनाव का मतदान 26 अप्रैल को संपन्न हो चुका है और तब से अब तक बड़ी सियासी उधेड़बुन जारी है। कौन किसको पटखनी दे रहा है, कौन जीतेगा, कौन हारेगा, बस चारों तरफ यही चर्चाएं हैं। कोई इन चुनावों को पिछले चुनावों से कंपेयर करके देख रहा है तो कोई इन चुनावों को पिछले चुनावों से बिल्कुल अलग, बिल्कुल अनोखा बता रहा है। जब इस बार का चुनाव ही अलग होगा, अनोखा होगा, तो जाहिर सी बात है कि रिजल्ट भी चौंकाने वाले ही होंगे। तमाम राजनीतिक पंडितों ने, पत्रकारों ने अपने अपने आकलन लगाए कि आखिर कौन जीतेगा इस बार बाजी। सबसे ज्यादा चर्चाएं हैं राजस्थान में दोनों चरणों में घटे वोटिंग परसेंटेज की। वैसे पिछले चुनाव में ट्रेंड को देखा जाए तो ज्यादा वोटिंग होना सत्ता के खिलाफ माना जाता रहा है, लेकिन कम वोटिंग हुई है तो बीजेपी इस बार सेफ है, यह दावा भी ठीक नहीं है, क्योंकि कम वोटिंग के चलते बीजेपी का मिशन 25 तो शायद इस बार पूरा नहीं हो रहा है। कई सीटों पर बीजेपी को कांग्रेस या विपक्षी गठबंधन की ओर से कड़ी चुनौती मिल रही है और इस बात को बीजेपी के आला नेता भी मान रहे हैं। लेकिन आज हमारा टॉपिक दूसरा है। ये बात तो मानने वाली है कि इस बार के लोकसभा चुनाव ने हर स्टेप पर, हर कदम पर चौंकाया है। पहले बीजेपी कांग्रेस के नेताओं का दल बदल कर सियासी समीकरण बदल देना, फिर वोटिंग परसेंटेज कम होना और वोटिंग परसेंटेज में भी एक नया पेच हमको नजर आया है। राजस्थान के तमाम दिग्गज नेताओं के इलाकों में वोटिंग परसेंटेज काफी हद तक घटा है। इस लोकसभा चुनाव में राजस्थान की 200 में से करीब 175 सीटें ऐसी हैं जहां वोटर्स का उत्साह काफी कम रहा है। महज 25 सीटों पर ही बम्पर वोटिंग देखी गई है और कम वोटिंग वाली 175 सीटों में वो विधानसभाएं भी शामिल हैं जहां से कई दिग्गज दिग्गज नेता मौजूदा विधायक हैं, मंत्री हैं, उप मुख्यमंत्री हैं। यानी कि दोनों पूर्व सीएम अशोक गहलोत और वसुंधरा राजे, पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट, दोनों नए डिप्टी सीएम दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा के साथ ही कई दिग्गज नेता जो विधानसभा क्षेत्रों में, उनके विधानसभा क्षेत्रों में वोटिंग घटी है। बांसवाड़ा और बाड़मेर सीट पर कांटे का मुकाबला है। यहाँ वोटिंग भी बम्पर हुई है, लेकिन उम्मीदवारों की खुद की विधानसभा सीटों पर यहाँ वोटिंग घटी है। बाड़मेर में बीजेपी के कैलाश चौधरी के सामने कांग्रेस के उम्मीदवार बेनीवाल हैं, लेकिन चर्चा है कि मुकाबला निर्दलीय रविंद्र सिंह भाटी और बेनीवाल के बीच ही है। लेकिन फिर भी रविंद्र सिंह भाटी और बेनीवाल समेत सभी उनके क्षेत्रों में वोटिंग घटी है। बांसवाड़ा से बीजेपी के महेंद्र सिंह मालवीय को बीएपी के राजकुमार रोत सीधी टक्कर दे रहे हैं। इन नेताओं के खुद के भी विधानसभा क्षेत्रों में वोटिंग घटी है। रविंद्र सिंह भाटी, उम्मेदाराम बेनीवाल, के के बिश्नोई, हरीश चौधरी, तमाम नेताओं के इलाकों में, उनके विधानसभा क्षेत्रों में वोटिंग घटी है। हाड़ौती क्षेत्र की बात करें तो यहाँ शिक्षा मंत्री मदन दिलावर, कांग्रेस के नेता शांति धारीवाल 2019 के मुकाबले यहाँ वोटिंग ज़्यादा हुई है, लेकिन इनके खुद के विधानसभा क्षेत्रों में वोटिंग परसेंटेज घटा है। पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की विधानसभा सीट सरदारपुरा भी वोटिंग सरदारपुरा में भी वोटिंग कम हुई है। झालावाड़ बारह से पूर्व सीएम वसुंधरा राजे के बेटे दुष्यंत चुनाव लड़े हैं। इस लोकसभा क्षेत्र में आठ विधानसभाएं आती है, सात में भाजपा का और एक खानपुर पर कांग्रेस का कब्जा है। झालरापाटन से खुद वसुंधरा राजे विधायक हैं, लेकिन विधानसभा चुनाव के मुकाबले यहाँ आठ दशमलव बारह फीसदी वोटिंग घटी है। विधानसभा चुनाव में यहाँ सतहत्तर दशमलव छियासठ फीसदी वोटिंग हुई थी। लोकसभा में यह आंकड़ा उनहत्तर दशमलव पचपन फीसदी पर आ गया। बीजेपी से बागी होकर निर्दलीय चुनाव जीत विधायक बने चंद्रभान आक्या के इलाके में भी वोटिंग घटी है। विधानसभा चुनाव की तुलना में आठ से चौदह फीसदी वोटिंग कम हुई है। टोंक सवाई माधोपुर की आठ में से छह सीटों पर बीजेपी का कब्जा है। टोंक से कांग्रेस महासचिव सचिन पायलट विधायक हैं। यहाँ से बारह दशमलव पचपन फीसदी वोटिंग कम हुई है। सवाई माधोपुर से मीणा समाज के दिग्गज नेता कृषि मंत्री डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा विधायक हैं। यहाँ भी वोटिंग घटी है। मालपुरा से मंत्री कन्हैयालाल मीणा विधायक हैं, यहाँ भी वोटिंग कम हुई है। वैसे टोंक सवाई माधोपुर की बात करें तो इस पूरे लोकसभा सीट की ऐसी सीट रही है जहाँ की आठों की आठों विधानसभा सीटों पर वोटिंग कम हुई है। लेकिन सवाल यह है कि दिग्गज अपने विधानसभा क्षेत्रों में अच्छी वोटिंग करवा पाने में असफल क्यों रहे। 2019 के लोकसभा चुनाव के मुकाबले इस बार पाँच दशमलव तेईस फीसदी वोटिंग कम हुई है। सभी दिग्गजों की सीटों पर वोटिंग कम हुई है और इन आंकड़ों को देख इस बार के मतदाता की मंशा बता पाना मुश्किल टास्क लग रहा है। हाँ, ये कहा जा सकता है खेल तो बड़ा होगा, लेकिन एक तरफा नहीं कहा जा सकता है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। जनता दरबार के लिए जयपुर से vijay verma.